दोस्तों आज की इस वीडियो के इंदर मैं आपको बताऊंगा EFI जो system partition होता है इस partition को आप अपनी pen drive से कैसे remove करेंगे तो EFI जो system partition होता है इसकी EFI की full form होती है extensible firmware interface अब ये जो partition होता है ये आपकी pen drive होती है जिसको आप bootable बनाते हैं या bootable जो आप चाहिए windows के लिए bootable उसको बनाते हैं और इसके साथ ही अगर आप make का जो होता है यानि की apple के जो make book होते हैं उनके लिए भी अगर कोई pen drive आप bootable create करते हैं तो उस case में एक partition create होता है और वो ही partition जो है कहलाता है EFI system partition तो इस तरह की जो partition होते हैं इस partition को आप normally अपनी pen drive से remove नहीं कर सकते हैं इसके लिए आपको कुछ commands follow करनी होती है और उसी के बाद आप इस partition को remove कर सकते हैं तो अभी यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ अपने जिसे कि यह my computer में ने open किया और यहाँ पे मेरी यह के pen drive है अब इस pen drive के अंदर आप देखेंगे कि यहाँ पे भी एक drive जो है वो show कर रहा है बट इसके अंदर आप देखेंगे कि एक partition और है इसमें EFI system partition इस partition को आपको check करना है तो इसके लिए आप क्या करेंगे my computer जो आपका होता है उस पे आपको right click करना है और right click करने के साथ ही आपको select करना है manage जब आप manage पे click करेंगे तो manage पे click करने के बाद में आपके सामने एक dialogue box appear होता है और इसमें से आपको select करना है disk management तो यहाँ पर आप देखेंगे यह disk 0 मेरी hard disk है और disk 1 जो यहाँ पे है यह मेरा pen drive है और pen drive के अंदर आप चेक करेंगे दो partition यहाँ पे create हो रहे है अब यह एक इसमें जो 200 MB का partition आप चेक कर रहे है तो इसके अंदर होता है healthy EFI system partition यानि कि मैंने इस pen drive को जो है bootable create किया था और bootable create करने के बाद में इसमें जो है दो partition create हो जाते है एक मेरा EFI system partition है और second मेरा जो basic data का होता है वो partition है अब इसमें से अगर आप यह जो आपका EFI partition है इस partition को आप delete करना चाहते हैं तो जब आप इस पे right click करते हैं select करने के साथ ही तो आपको देखेंगे सारे के सारे option आपके disable हैं तो यहां से आप इस partition को directly delete नहीं कर सकते हैं और किसी भी तरह के कोई भी changes आप इसके अंदर नहीं कर सकते हैं अब यह second number का जो आपका partition है इस partition को select करके जब आप right click करते हैं तो यह कुछ सारे option इसमें आप देखेंगे कि यह enable है तो इस वाले जो partition है आपका EFI system partition है इस partition को आपको delete करना है तो delete करने के लिए आप क्या करेंगे विंडो की के साथ में आपको R प्रेस करना है जैसे विंडो की और R और यहां पे आपको type करना है cmd cmd और फिर आपको enter की प्रेस करना है तो जैसे ही आप Enter की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपका DOS की जो यह Command Prompt है वो APR हो जाती है और इसमें आपको Type करना है Disk Part D-I-S-K-P-A-R-T और आपको जब Disk Part आप Select करते हैं तो एक आपकी नई विंडो जो है Command Prompt की वो Open हो जाती है और यहाँ पर आपको Command Type करनी है List Disk तो यहाँ पर आप देखेंगे List Disk के अंदर मैं इस Command Prompt को Close कर देता हूँ यहाँ पर देखिए पूरी लिस्ट है यहाँ पर देखिए Disk 0 यह मेरी Hard Disk है जो इसका जो Space यहाँ पर दिखा रहा है और Disk 01 जो Disk 1 है यह मेरी Pen Drive है तो यहाँ से आप देखेंगे दोनु डिस्क को यहाँ पर Show कर रहा है Disk 0 और Disk 1 और यहाँ पर Size जो है यह उसकी Size डिस्प्ले कर रहा है यहाँ पर अब यहाँ पर आपको क्या करना है इसमें से जो भी आपकी डिस्क होती है यानि की मेरी Disk 1 जो है यह मेरा USB Pen Drive है तो मैं अब इसमें से Select करूँगा Disk 1 तो इसके लिए आपको यहाँ पर Command Type करनी है Select के बाद में एक Space देना है और यहाँ आपको करना है Disk 1 फिर आपको एक Space देना है मतलब Select के बाद एक Space फिर डिस्क फिर स्पेस और फिर आपको 1 फिर आपको करना है Enter तो अब यहाँ पर देखेंगे आपकी जो Disk 1 है is now selected यानि की वो डिस्क आपकी Select हो गई है अब इसके बाद में यहाँ पर आपको क्लिए यो Command Type करना है वो Type करना है Clear C-L-E-A-R और इसमें Clean C-L-E-A-N तो जैसे आप यहाँ पर देखेंगे Clean आपको जो मैंने Starting के अंदर पहले Clear नहीं करना था यहाँ पर जो आपको Clean करना था और अभी यहाँ पर जब मैं करता है उसे Cancel और मैंने एक Command यहाँ टाइप की थी Clean यानि Clear नहीं करना था आपको Clean Command जो है वो आपको टाइप करनी है और यहाँ पर आप देखेंगे कि पूरी डिस्क का जो पार्ट था Successfully जो यहाँ से Clean हो चुका है तो अभी यहाँ पर आप देखेंगे अभी यह पूरा जो पार्टिशन था यानि कि एक पार्टिशन यहां आ गया है और सेकिंड वाला जो पार्टिशन था यानि कि जो यहाँ पार्टिशन था वो पार्टिशन इसमें से डिलीट हो गया है तो इस तरह से आप अपने पेंड्राइब का जो यहाँ सिस्टम पार्टिशन होता है उस पार्टिशन को आप रिमूव कर सकते हैं आपका रिमूव हो जाएगा तो दोस्तों गर वीडियो पसंद आए इसे लाइक और सेर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें